Hello guys, Radhe Radhe, welcome back to Kanha channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। सो गाइस, आज हम बनाएंगे एक कप दूध से besan milk cake. बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं गाइस खाने में, और इसका स्वाद और फ्लेवर तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा आप लोगों को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आते हो तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम चाशनी बना लेते हैं। चाशनी के लिए मैंने पतीला लिया है, पतीला मैंने गैस पे रख दिया है। गैस का फ्लेम कर लेते हैं ऑन। अब इसमें हम डालेंगे एक कप चीनी और साथ में हम डाल देते हैं आधा कप पानी और चीनी को बढ़िया से उबाल लेते हैं, यानी कि इसका चाशनी हमें तैयार करना है। बिल्कुल अच्छे से हमें हिलाते हुए, इसे चलाते हुए चीनी को अच्छे से घुला लेना है। और लगभग हमारी चीनी अच्छे से घुल चुकी है तो इसमें थोड़े से केसर के धागे ऐड कर देते हैं, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। अब चाशनी को हमें इतना तैयार करना है कि बस एक तार बनना स्टार्ट कर ले, यानी पूरी तरह से हमें तार नहीं बनाना है, बस तार हमारा बने और बीच से टूट जाए, बस इतना ही गाढ़ी लिक्विड हमें चाशनी चाहिए, यानी कि गाढ़ी हमें चाशनी चाहिए, एक तार बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, एक दो तार की हमें चाशनी ही बनाना नहीं है। बस तार बनना स्टार्ट करें तो गैस का फ्लेम कर दीजिए बंद और इसे नीचे उतार लीजिए। पूरा एक तार नहीं बनाना है, बस हल्का हल्का तार बनना स्टार्ट कर दे तभी हमें गैस का फ्लेम कर देना है बंद। इसे नीचे उतार लेते हैं। अब वापस से हम एक पैन ले रहे हैं, पैन मैंने गैस पर रख दिया है, गैस का फ्लेम कर लेते हैं ऑन। अब इसमें हम डालेंगे एक कप मिल्क। यहाँ पर मैंने बफेलो मिल्क का इस्तेमाल किया है। जितना मोटा गाढ़ा दूध लेंगे besan milk cake आपकी उतनी ही टेस्टी बनेगी। अब दूध को हमें गाढ़ा कर लेना है। दूध ज़्यादा समय नहीं लेगा गाइस, बहुत मुश्किल से पाँच मिनट में हाई फ्लेम पे इसे बढ़िया से आप उबाल लेंगे तो पाँच से छः मिनट में अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। और दूध देख रहे हो काफ़ी हद तक गाढ़ी हो चुकी है, तो इसी तरह से मैं चलाते हुए इसे गाढ़ा कर लेना है। और ये देख सकते हो दूध हमारी काफ़ी हद तक गाढ़ी हो चुकी है, यानी कि मावा की स्टेज पे आने लगा है। तो थोड़ा सा और हम पका लेते हैं। और ये देख सकते हो पूरी तरह से ये मावा के फॉर्म में आ चुका है। तो बस हम गैस का फ्लेम कर देते हैं बंद। अब इससे ज़्यादा हम और गाढ़ा नहीं करेंगे, यानी कि ठंडा हो जाएगा तो पूरी तरह से ये गाढ़ा हो जाएगा। तो गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया, इसे फैला देते हैं पैन में इसी तरह से और छोड़ देते हैं, काफ़ी हद तक गाढ़ा हो जाएगा। क्योंकि मेरा जो पैन है ना काफ़ी गर्म है तो ये गाढ़ा हो जाएगा। तो इसे इस तरह से छोड़ देते हैं। लेते हैं कढ़ाई। कढ़ाई मैंने गैस पे रख दिया है। अब कढ़ाई में हम आधा कप घी ऐड करेंगे।
आज हम आधा कप घी से बहुत ही टेस्टी आपको besan milk cake बनाना सिखा रहे हैं। तो यहाँ पर आधा कप मैंने घी ऐड कर दिया है। इसके जगह आप वनस्पति भी ले सकते हो, रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हो। अब यहाँ पर हम डाल देते हैं दो कप besan. तो मैंने भर के दो कप besan ले लिया है। अब besan को बढ़िया से हमें मीडियम आंच पे बढ़िया से भून लेना है, यानी कि ज़्यादा भी मीडियम आंच नहीं करना है, थोड़ा सा हमें लो फ्लेम पे इसे बढ़िया से भून लेना है। जितना आप इस besan को भूनेंगे उतनी ही टेस्टी आपकी ये मिल्क केक लगेगी। गैस का फ्लेम मीडियम और लो करके आप भून सकते हो। बीच बीच में आप लो भी कर सकते हो, मीडियम भी करके भून सकते हो। बहुत ही अच्छे से besan आपकी भून जाएगी। और ये देख सकते हैं अभी कुछ भरभरा जैसा लग रहा है, लेकिन जैसे जैसे भुनता जाएगा ना besan गीला होता जाएगा, यानी कि घी ऑब्जॉर्ब होना शुरू हो जाएगा besan से। और देख सकते हो भूनते भूनते कुछ इस तरह से लगने लगा है। और जैसे जैसे पूरी तरह से besan भुन जाएगा ना तो ये गीली गीली सी besan लगने लगेगी। तो ये देख सकते हो धीरे धीरे से ये गीला गीला लगना स्टार्ट हो चुका है, यानी कि besan जो है काफ़ी हद तक भुनाई हो चुकी है। तो इसे आप भूनते रहिए इसी तरह से। और इसका कलर भी देख रहे हो चेंज होता जा रहा है, जैसे जैसे भूनता जाएगा इसका कलर भी चेंज होता जाएगा। और ये देख सकते हो besan हमारी काफ़ी हद तक भून चुकी है, इसकी कलर भी चेंज हो चुकी है। तो अब क्या करेंगे, गैस का फ्लेम मैंने लो ही रखा है और लो फ्लेम पे इसे हम जो मावा मैंने तैयार किया था दूध का, इसे हमें डाल देने। इसी से आपके जो मिल्क केक में दानेदार आते हैं गाइस, इससे बहुत ही अच्छा दानेदार आपके besan हो जाएंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं गाइस, एक बार ज़रूर से ज़रूर बनाइएगा और ट्राई करिएगा। तो यहाँ पर मैंने जितना भी मैंने मावा पैन में लिया था, मतलब बनाया था, पूरा डाल दिया था। डालने के बाद मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और साथ में मैंने जो चाशनी तैयार किया था उसे भी हमें डाल देना है। चाशनी अभी मैंने थोड़ा सा डाला है, फिर पूरी मैंने चाशनी डाल दिया है। आप पूरी चाशनी डालने के बाद इसे बढ़िया से मिक्स करते हुए पका लेना है। गैस का फ्लेम मैंने बंद नहीं किया है, आप हो सके तो गैस का फ्लेम बंद करके भी आप इस मावे को डाल सकते हो, यानी कि मावा और चाशनी को डाल के फिर आप गैस ऑन कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने गैस का गैस का जो फ्लेम था मैंने बंद नहीं किया था, ऑन ही रखा था। और मैंने इसे बढ़िया से मिक्स कर लिया है, यानी कि besan को बढ़िया से मिक्स कर लिया है चाशनी और मावे के साथ। और ये काफ़ी हद तक पक चुकी है, तो थोड़ा सा हम और पकाएंगे, ज़्यादा हमें नहीं पकाने की ज़रूरत है क्योंकि थोड़ी सी ये सॉफ्ट रहेगी ना, जो मिल्क केक होता है गाइस थोड़ा सॉफ्ट ही रहता है, ज़्यादा हमें टाइट नहीं करना है, नहीं तो इसका जो स्वाद और फ्लेवर है थोड़ी सी गड़बड़ हो जाएगी। तो ये देख सकते हो काफ़ी हद तक पक चुकी है। तो बस आप इस स्टेज पे गैस का फ्लेम कर दीजिए बंद, इसे नीचे उतार के जिस केक टिन में या तो कोई ट्रे हो आपके पास उसमें आप जमा सकते हो। तो गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है।
और फटाफट हम केक टिन में पलट लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने केक टिन लिया है, जो लंबे वाले जो ब्रेड वाले होते हैं, बस उस वही मैंने केक टिन लिया है। अब इसमें सारे हम पलट लेते हैं मिश्रण को, ऐसे बढ़िया से फैला लेते हैं। तो ज़्यादा हमें इसमें बल लगाने की ज़रूरत नहीं, बस हल्के हल्के से हाथों से इस तरह से हमें फैला देना है। अब ये थोड़ा सा मतलब गीला है इसलिए फैल जा रहा है, हमें डैप डैप भी नहीं करना है, अच्छे से इसे फैला देना है बस। अब इसके ऊपर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट कटे हुए डाल देते हैं, यानी कि पिस्ता और बादाम के कतरन डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने पिस्ते और बादाम के कतरन से अच्छे से सजा लिया है। अब इसे पूरी तरह से ठंडे होने के लिए रख देना है, यानी कि अच्छे से सेट हो जाएगा तभी हमें इसे निकालना है। तो यहाँ पर छः से सात घंटे हो चुके हैं, काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। आप इसे पूरी रात भी छोड़ सकते हो गाइस, बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगा। जब ये पूरी तरह से अच्छे से सेट हो जाएगा तभी आप इसे निकालिएगा। बहुत ही अच्छा टेस्टी आपकी ये besan milk cake बनेंगी गाइस, ये मेरी गारंटी है। तो यहाँ पर मैं बटर पेपर का इस्तेमाल किया था, जो केक टिन था तो मैंने इसमें केक टिन में बटर पेपर लगाया था। बिना बटर पेपर के भी आप इस besan milk cake को बना सकते हो। अब यहाँ पर देख सकते हो हमारी जो besan milk cake है बहुत ही अच्छे से आ, सेट हुई थी। तो वापस मैं दूसरा प्लेट लगा के इस तरह से सीधा कर ले रही हूँ। और ये देख सकते हो हमारे जो besan milk cake है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं गाइस। और यकीन मानिए जब एक बार आप बना लेंगे ना तो खुद बिलीव कर पाएंगे कि हाँ कितनी टेस्टी बनी है। तो यहाँ पर थोड़े से मैंने एक से डेढ़ इंची के दूरी पे मैं कट लगा रही हूँ, यानी कि लंबाई में समझ लीजिए तीन इंची मैं करूँगी और चौड़ाई में डेढ़ इंची तक मैंने इस तरह से काट लिया है। जैसे besan milk cake कोई भी हो, थोड़े से मोटे रहते हैं, थोड़े से लंबे रहते हैं, तभी देखने में अच्छा लगता है। तो ये देख सकते हो बहुत ही सॉफ्ट बने हैं हमारे besan milk cake. तो इसे हम पूरी तरह से काट लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हो मैंने दो भाग, सिर्फ दो बीस से मैं दो भाग करूँगी, यानी कि तीन तीन इंची पे हमारे ये besan milk cake मैंने इसे काटा है। तो मैंने इसे काट लिया है। एक एक बेसन मिल्क को हम निकाल के दूसरे प्लेट में रखते जाएंगे। और मैं दिखा रही हूँ बहुत ही सॉफ्ट दानेदार हमारे besan milk cake बने हैं गाइस। तो लेते हैं दूसरा प्लेट। अब प्लेट में हम एक एक बेसन मिल्क को मिठाई के निकाल के रखते जाएंगे। बहुत ही टेस्टी बने थे गाइस, एक बार ज़रूर से ज़रूर बनाइएगा। एक बार आप बनाएंगे ना तो खुद बिलीव कर पाएंगे कि कितनी टेस्टी आपकी ये besan milk cake बने हैं। और ये देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा मतलब क्या बोलूँ इस मिठाई के बारे में, जितना बोलूँ उतना कम है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं गाइस, ज़रूर से ज़रूर बनाइएगा। वैसे भी बेसन की मिठाई जो होते हैं बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। सो गाइस अगर ये besan milk cake की recipe आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए Radhe Radhe and bye bye.